ये प्रेजेंटेशन अमेजिंग फैक्ट्स के मित्रों के द्वारा लाया जा रहा है।
यहाँ पलिश्ती शिमशोन के विरुद्ध में आ रहे थे कि उसे बंदी बनाए, वो रस्सियों से बंधा था और जैसे वो उसके पास में आ रहे थे तब परमेश्वर का आत्मा उस पर आता और फिर पॉप। और मैं सोचता हूँ वो वहाँ पर धीमे हो गए और सोचने लगे कि अब हमें क्या करना होगा। और वो यहाँ वहाँ देखने लगा और प्रभु ने प्रयोजन किया। हम यहाँ पर एक सीरीज के बीच में हैं और शिमशोन के जीवन के बारे में हम यहाँ पर देख रहे हैं। और पिछले हफ्ते हमने Part 1 Samson सिंह में से मधु देखा और इस हफ्ते Part 2 है। इसके कुल 3 पार्ट हैं और इस हफ्ते हम चर्चा कर रहे हैं गधे के जबड़े की हड्डी। ये अच्छा विचार है कि आपको थोड़ा बहुत बता दे कि शिमशोन के समय के दौरान इस्राएल देश में वहाँ पर उस समय क्या-क्या हो रहा था। देखिए, जब शिमशोन नौजवान था, वो एली के समय में था, जब एली याजक था। आपको याद है पहला शमूएल में वहाँ बहुत सा समझौता था, विश्वासघात करना था और एली के बच्चे भी लुच्चे थे और उस समय सेवकाई में भी बहुत सी युक्तियाँ चलती थी, अगर आप इस बात को समझ रहे हैं। और इसी समय के बारे में हम देख सकते हैं, उदाहरण के लिए पढ़ सकते हैं पहला शमूएल 4 से। तब पलिश्ती लड़ाई के मैदान में टूट पड़े और इस्राएली हारकर अपने अपने डेरे को भागने लगे और ऐसा अत्यंत संहार हुआ कि 30,000 इस्राएली पैदल खेत आए। इस युद्ध के कुछ दिनों पहले 4,000 लोग मर गए थे और परमेश्वर का संदूक छीन लिया गया। अब ये सब हो रहा था, इस समय शिमशोन का जन्म हुआ था। पलिश्ती लोगों ने इस्राएली लोगों पर विजय पाई थी। अब पलिश्तियों का एक राजा नहीं था। पलिश्ती तो उस समय में लगभग 5 राज्यों में इस तरह से बट चुके थे और वो उन्हें पलिश्तियों के प्रभु कहा करते थे। और पलिश्ती लोग तो सच में बहुत ही माहिर थे कि वो लोहे से हथियार बनाया करते थे और इस्राएली ऐसे नहीं थे। आप दाऊद की कहानी में पढ़ सकते हैं, एक युद्ध में जहां पर शाऊल और योनाथन पलिश्तियों से लड़ रहे थे, पूरे राज्य में केवल 2 लोगों के पास लोहे की तलवार थी और वो तो शाऊल और उसके पुत्र के पास थी। पलिश्ती इस बात के बारे में सावधान थे कि अगर इस्राएली को अपने हथियार धारदार करने थे तो वो कहते, हमारे पास आकर धार लगाना, खेत के हथियार को भी ऐसे ही करना, तुम हमारे पास आना, लेकिन हम तुम्हें कोई हथियार नहीं देंगे। मतलब पूरे हथियार छीन लिए थे, अगर हथियार हो गए तो तुम परेशानी में फंसोगे। और वो उन्हें अपने वश में रख पाए। और ये तो बड़ी निराशा का समय था, जब लोगों में साहस नहीं होता तो वो लड़ नहीं पाते हैं। परमेश्वर ने यहोशू से कहा कि प्रतिज्ञा के देश में जाने के बाद तुम्हें बड़े हथियार वाले शत्रु से लड़ना होगा। उनमें से कुछ तो दानव थे। परमेश्वर ने कहा, यहोशू अध्याय 1 वचन 6 में, यह अद्भुत वचन है, इसलिए हियाव बांध कर दृढ़ हो जा, क्योंकि जिस देश के देने की शपथ मैंने इन लोगों के पूर्वजों से खाई थी, उसका अधिकारी तू इन्हें करेगा। वचन सात, इतना हो कि तू हियाव बाँध कर और बहुत दृढ़ होकर जो व्यवस्था मेरे दास मूसा ने तुझे दी है, उन सब के अनुसार करने की चौकसी करना। फिर वचन नौ, क्या मैंने तुझे आज्ञा नहीं दी, हियाव बाँध कर दृढ़ हो जा, भय न खा और तेरा मन कच्चा न हो, क्योंकि जहां जहां तू जाएगा वहां वहां तेरा परमेश्वर यहोवा तेरे संग रहेगा। अगर मैं जानता हूं परमेश्वर मेरे साथ है तो मुझे डरने की जरूरत नहीं। और वो कहता है केवल साहसी साहसी नहीं, लेकिन कहता है कि तू बहुत ही साहसी हो जा। खैर, मूसा ने मरने के पहले इन सारे वचनों को उसने कहा था और फिर परमेश्वर ने इसे यहोशू से कहा और यहोशू बहुत बड़ी महान काम कर पाया क्योंकि उसने विश्वास किया कि परमेश्वर संग है। और क्या हमारे साथ कोई प्रतिज्ञा है कि वो हमारे संग रहेगा? यीशु ने कहा, देखो मैं जगत के अंत तक तुम्हारे साथ में रहूंगा। विश्वासियों को साहसी होना है, चाहे हम शत्रु के देश में क्यों न रह रहे हो। और इसलिए शिमशोन की कहानी तो आज भी हमारे लिए व्यवहारिक है। तो अभी न्यायियों पंद्रह में चलते हैं। ये कहता है, तब पलिश्तियों ने चढ़ाई करके यहूदा देश में डेरे खड़े किए और लही में फैल गए। अब लही ये शब्द का मतलब है जबड़े की हड्डी। वहां जो कुछ होने वाला था उसके कारण लीह नाम रखा गया था और बाइबल के लेखक इस नाम का उपयोग करते हैं ये जानते हुए कि इस समय तो हम इसे जान लेंगे। और वो इस तराई में फैल गए जिसका नाम लही था। और फिर यहूदा लोगों के जो अगवे थे वो बाहर आए और वो सामने देखते हैं कि एक बहुत बड़ी सेना यानी हजारों सिपाही वहां, पलिश्तियों के सिपाही वहां पर उन्हें आकर घेरे हैं, कहते हैं रुको रुको, क्या बात है, तुमने तो हमें जीत लिया है और हम कर चुका रहे हैं, क्या हो रहा है? मतलब आप देखिए वो तो थर-थर कांपते हुए सफेद झंडे हाथ में लिए होंगे। और पलिश्तियों ने कहा, शिमशोन को बांधने के लिए चढ़ाई करते हैं कि जैसा उसने हमसे किया वैसा ही हम भी उससे करें। और फिर इसके बजाय कि यहूदी लोग शिमशोन के पास में जाकर कहें, देखो तूने हमें फंसाया तो तुझे निकालना होगा, हम तेरे साथ मिलकर लड़ेंगे। वो शिमशोन के पास जाकर ये कहते हैं, क्या तुम नहीं जानते कि पलिश्ती लोग हमारे स्वामी हैं? उन्होंने अपने आप को उनके गुलाम होने के लिए दे दिया था। कितने लोगों को याद है जब इस्राएली लोगों को जंगल में परेशानी हो रही थी तो वो अक्सर कहते थे, क्या मिस्र में गुलामी में रहना इससे बेहतर नहीं था? क्यों न हम एक और अगवा बना ले और वापस चलते हैं और मिस्रियों की सेवा करते हैं, कम से कम वहां पर हमें अच्छे प्याज मिलेंगे। वो शिकायत कर रहे थे क्योंकि प्रतिदिन मन्ना खा रहे थे, हमें मछली और प्याज की कमी लग रही है, चलो वापस गुलामी में जाते हैं, वो तो अच्छा ही था। और चाहे वो समय कितना भी बुरा हो, लेकिन फिर भी पीछे मुड़कर कहते थे वो पुराना अच्छा जमाना था।
और इसलिए वो समर्पण के लिए तैयार थे। तो ये यहूदा के तीन हज़ार पुरुष शिमशोन के पास में आकर उससे ये कहते हैं, उन्होंने उससे ये कहा, हम तुझे बांधकर पलिश्तियों के हाथ में कर देने के लिए आए हैं, यानी उसके खुद के लोग उसके विरुद्ध में आए। शिमशोन ने उनसे कहा, मुझसे ये शपथ खाओ कि तुम मुझ पर प्रहार न करोगे। उन्होंने कहा कि ऐसा न हो, हम तुझे बांधकर उनके हाथ में कर देंगे, परंतु तुझे किसी रीति मार न डालेंगे। अब क्या दुख की बात नहीं कि परमेश्वर के लोग ही अपने चैंपियन को बांधकर शत्रु के हाथ सौंपते हैं? मतलब देखिए, शिमशोन ने अकेले ये सब कुछ किया। अगर उसके साथ तीन हज़ार लोग होते, मतलब वो तुरही फूकता और यहाँ पर ये लोग थे, तीन हज़ार लोग एक साथ इकट्ठे थे। मतलब अगर वो तुरही फूकता और पूरा इसराइल उसके साथ आकर खड़ा होता, वो कितना ज़्यादा कर दिखाते। परमेश्वर उनके लिए कुछ करना चाहता था, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ, क्योंकि वो डर गए थे। वो हारने के आदी हो गए थे। अब आपको याद है हम शमशोन और पलिश्तियों के बारे में कह रहे हैं। हम यीशु और पाप के बारे में कह रहे हैं। हम कह रहे हैं, ये नहीं कि आप पर कोई कनानी देश हमला कर रहा है, लेकिन शैतान हमला कर रहा है। क्या आप इसी बात में खुश हैं या संतुष्ट हैं कि आपके ऊपर में दुष्ट को ऐसे ही राज्य करने दें? मेरी बाइबल कहती है कि जो संसार में उससे भी बड़ा तो तुम में है। यीशु ने कहा, मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूँगा। देखिए, बाइबल में जो चमत्कार है, इसके बारे में हम बहुत से वचन पढ़ेंगे, ये लहरों के जैसे आते हैं। यानी एक साथ बहुत से चमत्कार होते हैं, फिर उसके बाद में काफ़ी समय तक कुछ भी नहीं होता है, और चमत्कारों के अलग स्तर होते हैं। देखिए, बहुत ही महान और ऐसे अद्भुत चमत्कार तो मूसा के समय में हुए थे, जब वो मिस्र में से बाहर आए, फिर वो जंगल में गए और प्रतिज्ञा के देश में प्रवेश किए। और आप महान चमत्कारों को देखते हैं एलिया और एलीशा के समय में। और फिर आप देखते हैं कि बहुत से अद्भुत चमत्कार हुए वहाँ पर यीशु और प्रेरितों के समय में। और शिमशोन यहाँ सबसे ऊंचाई पर होता है क्योंकि एक के बाद एक चमत्कार होते हैं और सभी न्यायियों के साथ में चमत्कार नहीं हुए थे। मतलब उन्होंने अद्भुत विजय तो पाई, लेकिन सभी को हम चमत्कार नहीं कह सकते। शिमशोन की सामर्थ्य तो बहुत ही अद्भुत अलौकिक सामर्थ्य थी और उसने जिम में ज़्यादा समय बिताने के बाद में इसे नहीं पाया था। परमेश्वर का आत्मा उस पर आया। मैं ये नहीं कह रहा कि जिम की मेंबरशिप छोड़ दीजिए। मतलब उन्होंने उसे बांधा और उसे सौंप दिया। ये तो धार्मिक अगवे थे जिन्हें यहूदी कहा जाता था, लेकिन यहूदी हिब्रू नहीं थे। यानी हो सकता है कि कोई अरब होकर हिब्रू हो तकनीकी रूप में, क्योंकि हिब्रू तो अब्राहम से आए थे। लोग इस तरह इसका उपयोग नहीं करते हैं।
और सभी इजरायली यहूदी नहीं थे। यहूदी लोग तो सामान्य रूप में वो थे जो बेबीलोन की गुलामी से आए थे, जिसमें ज़्यादातर यहूदा गोत्र के थे और कुछ बेंजामिन और लेवी गोत्र के थे। लेकिन बाकी दस गोत्रों को जीत लिया गया उत्तरी राज्य को। यानी यहूदी का मतलब है यहूदी गोत्र के लोग, लेकिन यहाँ यीशु को बांधकर यहाँ यहूदियों ने रोमी लोगों को सौंप दिया, अन्य जाति को। यहाँ पर समान बात देखते हैं कि आपके खुद के लोगों ने, और जो कीले ठोके गए थे वो तो खुले रूप में रोमी और उनके लोगों ने किए। और फिर उन्होंने कहा, नहीं नहीं, हम तुझे मारेंगे नहीं, बस तुम्हें बांध कर दे देंगे, तुम्हारा लहू हमारे हाथों पर ना हो। यानी यहाँ पर वो अपनी इच्छा से खुद सौंप देता है। देखिए, ये तीन हजार लोग उसे बंदी बना सकते थे, जबकि वो वहां पर चट्टानों के बीच में था। आपने सुना होगा तीन सौ स्पार्टन ने लगभग दस लाख पर्शियन को जीत लिया था। युद्ध के सही लोकेशन के कारण अगर आप जनरल हैं तो युद्ध के लिए बिल्कुल अच्छी जगह ढूंढना चाहेंगे। और जबकि शिमशोन ऊंचाई पर था, और अगर वो नहीं चाहता कि यहूदा के लोग उसे बंदी बना ले, तो वो उसे बंदी नहीं बना पाते। वो डरकर उसके पास आकर कहने लगे, प्लीज़ अपने हाथ पीछे रखो, यह हमारा सहयोग दो, <laughs> हम तुझे नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, बस बांधेंगे। यानी समझ सकते हैं वो उनके लिए इच्छा से बलिदान होने के लिए तैयार था। उसने खुद को दे दिया। देखिए मेरी बात समझ रहे हैं? तो वहां पर ये तीन हजार पुरुष थे, उन्होंने उसे बांधा था। वो उसे बांधकर उस चट्टान में से ले गए, वो लही तक आ गया। और वहां पर तो हजारों हजार पलिश्ती लोग बिल्कुल तैयार थे, पूरी सेना वहां पर थी। और पलिश्ती ने उसे आते देखकर, तो पलिश्ती उसको देखकर शिमशोन को ललकारने लगे। और ये कहता है वो लही तक आ गया, तो पलिश्ती उसको देखकर ललकारने लगे। तो यहूदा के लोग जो उसे नीचे लेकर आए, उनके साथ क्या हुआ होगा? वो उसे छोड़कर भाग गए। वो तो वहां से बस जितने जल्दी हो सके भाग गए। शिमशोन को मैदान में छोड़कर वहां से चले गए, शिमशोन नहीं गया। और बाइबल कहती है वो इस बात से उत्साहित हो गए, तो पलिश्ती उसको देखकर ललकारने लगे, कहने लगे कि हमने इसे पकड़ लिया, यानी अब तो यहाँ पर हमारे पास बड़ी सेना है, ये हमारे नगर में आया था, इसने हमें मारा था और अब ये हमारे सामने है और हम युद्ध के लिए तैयार हैं। यह अभी कुछ नहीं कर सकता है। वो दौड़कर उसे बंदी बनाने के लिए आए और यहीं पर तो बहुत ही अद्भुत बात हुई। और ये कहता है तब यहोवा का आत्मा उस पर बल से उतरा। कहीं मत जाइए दोस्तों, बस कुछ ही पल में हम आज के प्रेजेंटेशन में लौट कर आएंगे। आप अकेले नहीं हैं, हम युद्ध के जोन में जी रहे हैं, जहां हम निरंतर भले और बुरे और सही और गलत के बीच के युद्ध को महसूस करते हैं। यह हमारे अंदर छिड़ा है। हम सब इस युद्ध का सामना करते हैं। हम प्रभु के लिए बलवान होना चाहते हैं, लेकिन लगता है कि शरीर कमजोर है और हम निरंतर गिरते हैं। अमेजिंग फैक्ट्स अभी तैयार है कि आपको बहुत ही विशेष और प्रोत्साहित करने वाला फ्री रिसोर्स भेजे। फ्री कॉपी मंगवाने के लिए स्क्रीन के नंबर पर फोन कीजिए और ऑफर नंबर दो सौ एक मंगवाइए या स्क्रीन के वेब एड्रेस पर जाइए।
और इस अद्भुत स्रोत को पढ़ने के बाद अवश्य इसे अपने दोस्तों को भी दीजिए। तो आइए आज के प्रेजेंटेशन में लौट चलते हैं और आइए परमेश्वर के वचन से अमेजिंग फैक्ट सीखते हैं। मुझे एक वॉलंटियर चाहिए, जेम्स यहाँ पर आकर मेरी मदद करेंगे। मैं बताना चाहता हूँ, देखिए सच में यहाँ पर न्यायियों की किताब में ये तीन बार हुआ है। मैं बताना चाहता हूँ ये कैसे दिखता है और मैंने अपने साथ में लाई है ये एक रस्सी, इसे डेंटल फ्लॉस भी कहते हैं। अपने हाथ इस तरह से रखिए, ठीक है, ये काम करेगा और मैं भी इसे यहाँ पर बांध लेता हूँ। और चलिए इसे और भी थोड़ा खोलते जाते हैं। जब भी डेंटिस्ट के पास जाऊँ तो वो यही करते हैं। और इसके कई बक्से मेरे घर में हैं, यहाँ पर मैं इससे पीछा छुड़ाना चाह रहा हूँ। थोड़ा कसकर रखिए, यहाँ पर इसे इस तरह से पूरे तान कर रखिए। ठीक है, थोड़ा यहाँ पर मुड़ जाइए ताकि लोग आपको देख सके। ये सामान्य रूप में मजबूत है। कल्पना कीजिए दो नई रस्सियाँ, बिल्कुल नई बनाई गई रस्सियाँ, और उसे उन्होंने इतनी मोटी रस्सी से बांधा होगा। उनके पास दो मोटी रस्सियां थी, एक पर जोखिम नहीं उठाना चाहते थे तो उन्होंने कसकर उसे दो रस्सियों से बांध लिया था। और बाइबल कहती है कि परमेश्वर का आत्मा उस पर बल से उतरा, उसने उन रस्सियों को ऐसे तोड़ा जैसे आग से जले हुए केवल सन के समान हो, जैसे मानो वो जल गई हो। तो चलिए यहां पर गौर कीजिए, बस ऐसे ही। यानी कहिए पलिश्ती यहां पर शिमशोन के विरुद्ध आ रहे थे कि उसे बंदी बनाए, ये तो रस्सियों से बंधा था और जैसे वो उसकी ओर आ रहे थे, परमेश्वर की आत्मा उसके पास आती है और वो पॉप। अब वो धीमे हो गए। उन्होंने देखा और सोचा ये तो बंधा है, लेकिन उसने उन रस्सियों को तोड़ दिया जिससे बंधा था। और मैं सोचता हूं वो वहां पर धीमे हो गए और सोचने लगे कि अब हम लोग क्या करेंगे। शिमशोन यहां वहां देखने लगा। प्रभु ने प्रयोजन किया। उसकी बाहों की रस्सियां आग में जले हुए सन के समान हो गई और उसके हाथों के बंधन मानो गलकर टूट पड़े। तब उसको गधे के जबड़े की एक नई हड्डी मिली। ये लही में हुआ, गधे के जबड़े की हड्डी, और उसने हाथ बढ़ाकर उसे ले लिया। क्या यह अद्भुत नहीं कि आपको जिस चीज की जरूरत हो परमेश्वर सही समय पर उसे दे देता है? यानी ये बात तो मेरे लिए बहुत ही दिलचस्प है कि जब भी कुछ जरूरत हो, दाऊद को चाहिए थे पांच चिकने पत्थर, वो वहीं मिले जब चाहिए थे। हजारों लोगों को भोजन चाहिए था। यीशु ने बताया क्या करना है। किसी ने बताया यहाँ पर एक लड़का है जिसके पास पांच रोटी दो मछलियां हैं। और ये तो तभी होता है जब आपको इसकी जरूरत होती है। शायद ये बहुत बड़ा दिखाई न दे, लेकिन ये शायद बहुत ही सामान्य दिखाई देता है। परमेश्वर महत्वपूर्ण समय में जरूरत पूरी करता है। क्या आपने पढ़ा है पहला कुरिन्थियों अध्याय दस वचन तेरह में ये कहता है, तुम किसी ऐसी परीक्षा में नहीं पड़े जो मनुष्य के सहने से बाहर है। परमेश्वर सच्चा है, वो तुम्हें सामर्थ्य से बाहर परीक्षा में न पड़ने देगा, वो सामर्थ्य से बाहर परीक्षा में न पड़ने देगा, वरन परीक्षा के साथ निकास भी करेगा कि तुम सह सको।
और शिमशोन यहाँ पर बंधा हुआ था और हजारों पलिश्ती उसके विरुद्ध में थे और कई हजार पलिश्ती थे, वो तो सेना के रूप में आए थे जो उस पर हमला कर रहे थे। वो कह सकता था अब तो बहुत ही हो गया, शायद हिम्मत हार जाता। लेकिन परमेश्वर ने कहा, मैं शत्रु को हराने के लिए तुम्हारा उपयोग करूंगा, मैं बचाव का रास्ता तुम्हें दूंगा। क्या आपने कभी महसूस किया कि आप इतनी परीक्षाओं की मानो सुनामी का सामना कर रहे हैं? हाँ, ओ, मुझे पता नहीं मैं इससे कैसे बचूंगा, मैं अभी कुछ भी नहीं कर सकता। अगर आप प्रार्थना करें तो निश्चय गधे के जबड़े की हड्डी आपको मिलेगी। परमेश्वर आपको ऐसा कुछ देगा जिससे आप परीक्षा से लड़ सके। कभी ये न सोचे कि इससे बचाव का कोई रास्ता नहीं है। अगर आप प्रार्थना करें तो परमेश्वर का आत्मा आप पर आएगा और परमेश्वर आपको ऐसा कुछ तो भी देगा कि उस परीक्षा से लड़े। अगर आप उस पर भरोसा रखते हैं तो वो आपके लिए स्वर्ग में से सारे स्वर्गदूतों को निकालेगा और केवल आपको उसके साथ में वहां पर रखेगा। क्या विश्वास करते हैं? मैं करता हूं। तो उसने प्रयोजन किया और शायद हो सकता है कि वो आपको कोई मशीन गन न दे या फिर उस समय वो गोलियत की बड़ी तलवार न दे, वो शायद गधे के जबड़े की हड्डी दे, लेकिन परमेश्वर ने जो दिया उसे कभी कम न समझे। ठीक है, तो जानते हैं ये क्या है? ये जबड़े की हड्डी नहीं, ये गधे के जबड़े की हड्डी है। तो ये वहां जमीन पर पड़ी थी और उसने अपने बंधन तोड़ दिए और सेना सामने खड़ी थी और उसने देखा, ओ प्रभु की स्तुति, मुझे कुछ न कुछ चाहिए था। खैर, शायद आप सोच रहे होंगे कि मेरे पास भाला होता, मुझे हेलमेट चाहिए, तलवार तो बहुत ही अच्छी होगी, या शायद मशीन गन, मतलब कुछ न कुछ चाहिए क्योंकि पलिश्तियों की सेना ने घेर लिया है। लेकिन परमेश्वर ने क्या दिया? जबड़े की हड्डी। किसकी? अब क्या परमेश्वर ने पहले महान कामों के लिए गधों का उपयोग किया था? क्या परमेश्वर ने अद्भुत रीति से यीशु के लिए गधे का प्रबंध किया था कि वो राजा होने की घोषणा करे? गधी का बच्चा। क्या परमेश्वर ने चमत्कारी रूप में गधे के द्वारा मनुष्य को फटकार लगाई, बिगड़े हुए भविष्यवक्ता को? गधा तो नम्रता को दर्शाता है और इसलिए परमेश्वर कई बार छोटी चीजों का उपयोग करता है कि बड़े-बड़े काम पूरे करें, तो वो आगे बढ़कर इसे ले लेता है। और मैं ये नहीं सोचता कि वो उस पर वहां हमला करने के लिए आए थे। मैं सोचता हूं जब परमेश्वर का आत्मा उस पर आया तो देखिए क्या हुआ था जब दाऊद पर परमेश्वर का आत्मा उतरा था। वो गोलियत से लड़ने के लिए दौड़कर आगे गया। क्या दानव से लड़ने के लिए दौड़ेंगे?
मतलब जब परमेश्वर का आत्मा शिमशोन पर उतरा, जरा सोचिए कि वहाँ मेरे विरुद्ध में पाँच हज़ार लोग हैं और मैं अकेला हूँ। मैं थोड़ा पीछे हटकर खुद की रक्षा करूँगा और देखूँगा कि मैं क्या कर सकता हूँ। मैं सोचता हूँ उन्होंने उस पर जलते हुए तीर फेंके होंगे। ये अलग ही युद्ध था। मैं सोचता हूँ उसने हड्डी उठाई और उनके बीच में दौड़ कर गया जहाँ पर वो आपस में एक दूसरे पर तीर न चला सके। मुझे लगता है उसका मन हाई स्पीड फ़िल्म के जैसे काम करने लग रहा था। क्या आपने कभी देखा जैसे कि नेचर पिक्चर्स में होता है, एक छोटा सा बीज धीरे धीरे बढ़ता है, वो दाने में से निकलता है, फिर ज़मीन से बाहर आता है, खास फोटोग्राफर इसके लिए रखे जाते हैं। हाई स्पीड फ़िल्म में आपने देखा जब वो किसी के ऊपर गोली चलाते हैं। मैं सोचता हूँ अचानक यहाँ पर शिमशोन तो बहुत ही हाई स्पीड के आयाम में आ गया होगा और अचानक सभी फिलिस्तियों ने उसे देखकर कहा होगा,
ओ देखो ये Samson आ रहा है और अब तुम क्या करोगे?
<laughs> यानी उनके मन में ये सब कुछ चल रहा था, मैं इस बात के बारे में सोच सकता हूँ। लेकिन उसका मन इतनी तेज़ी से आगे बढ़ा और वो तो बस उन्हें मारते चले जा रहा था। इसके पहले कि वो ये सोचे कि अब हम क्या करेंगे, केवल जबड़े की हड्डी नहीं कहता है, सूखी हड्डी। सच में ये आधी हड्डी है, एक और जबड़े की हड्डी यहाँ पर आती है। इसका ये हैंडल बहुत अच्छा है। ये नई हड्डी थी, इसका मतलब ये तो बहुत ही कड़क थी। और वो उनके मध्य में जाता और ये कहता है, क्या आपने पढ़ा है? और ये कहता उसने उन्हें मारा। चलिए इसे पहले यहाँ पर रख देते हैं। उसने एक हज़ार पुरुषों को मार डाला। गधे के जबड़े की हड्डी से ढेर के ढेर लग गए। जब वो ऐसे कह चुका तब उसने जबड़े की हड्डी फेंक दी और स्थान का नाम रामात लही रखा गया। अब मैं चाहता हूँ कि आप याद रखिए, शिमशोन कैसे दिखता था। शिमशोन के बारे में क्या खास था? उसकी मांसपेशियाँ। मुझे वचन से बताइए कि शिमशोन के बड़े बाइसेप्स थे। ऐसे नहीं कहता है, लेकिन उसके लंबे बाल थे। क्यों? वो नाजिर था। हमने नाजिर के बारे में देखा और उनकी दो या तीन ऐसी खास बातें हैं। उनमें से एक है कोई दाख नहीं खाना। खैर, हमने ये भी देखा कि शिमशोन ने बहुत सी दाख पहले ही खा ली थी और वो दाख की तराई में वहाँ पर गया था और दाख की बारी में सिंह को मारा, जबकि उससे सूखे अंगूर भी नहीं खाने थे। उसने ये भी नहीं किया। दूसरी बात थी कि मृतदेह को नहीं छूना था। केवल उसने मारा ही नहीं, पर उसने उसे छुआ। उसने सिंह की पंजर में से मधु खाया था और यहाँ पर उसके हाथ में एक मरे हुए गधे की हड्डी थी। जब उसने उसे अपने हाथ से फेंक दिया तो उसने कहा, चलो ये दूर हुआ। लेकिन उसकी कमजोरियों के बावजूद भी परमेश्वर ने उसका उपयोग किया। मैं सोचता हूँ ये महत्वपूर्ण पॉइंट है। कई बार आप सोचते हैं मैं प्रभु के लिए काम करना चाहता हूँ लेकिन मैं योग्य नहीं।
मैं बाइबल स्टडी में सिखाना चाहता हूँ, लेकिन मुझे नहीं आता। मैं दूसरों तक पहुँचना चाहता हूँ, लेकिन मुझे संदेह है कि मैं खुद कितना बदला हूँ। क्या आपने पहले ये सोचा है? हाँ, अक्सर हम सोचते हैं। मैं प्रोत्साहित होता हूँ जब मैं पढ़ता हूँ कि यीशु ने अपने बारह चेलों को प्रचार के लिए भेजा और वो प्रचार करके लौटे तो उन्होंने कहा कि प्रभु, यहाँ तक कि दुष्टात्माएँ हमारी आज्ञा मानती हैं और हमने महान चमत्कार होते हुए देखे हैं। और देखिए, वहाँ पर बीमार चंगे हुए, यहाँ तक कि मुर्दे जिंदा हुए। उन्होंने जो कुछ भी किया होगा वो सब बताया। और फिर यीशु ने कहा पतरस जैसे लोगों से, शमौन, देख शैतान ने तुम लोगों को मांग लिया कि गेहूँ के समान फटके, परंतु मैंने तेरे लिए विनती की कि तेरा विश्वास जाता न रहे कि जब तू फिरे तो अपने भाइयों को स्थिर करना, जब आप बदल जाते हैं। मतलब परमेश्वर ऐसे व्यक्ति का उपयोग कर सकता है जो शायद हो सकता है कि सौ प्रतिशत नहीं बदला हो। हाँ, चेले आपस में विवाद कर रहे थे कि उनमें सबसे बड़ा कौन है। मैं आपको सलाह दूँगा कि अपने युद्ध में जो लड़ना है उन हथियारों के साथ जो परमेश्वर ने दिए, यह आपके बदलाव की क्रिया का भाग है। राह मत देखिए कि आपको महसूस होगा कि आप बिल्कुल सिद्ध है, शायद आप उस समय कुछ भी न कर पाएं। जब आप जानते ये प्रभु की इच्छा है तो विश्वास से कदम बढ़ाइए और उसे करते जाइए। और शैतान हमेशा आपसे कहेगा कि आप योग्य नहीं हैं, तो वो जबड़े की हड्डी फेंक देता है। अब आखिर में जब ये युद्ध जीत जाता है, शमूएल तो अभी भी छोटा था, यानी हम देखते हैं कि उस समय एली मर चुका था और शमूएल तो अभी बहुत कम उम्र का था, तो वो मानो शिमशोन की ओर अपने जनरल के रूप में देखने लगे और वो 20 साल तक उन्हें बचाते रहा। पलिश्तियों के हमले से बचाया, शायद उस समय उन्होंने कर भी नहीं चुकाया होगा, उनके पास थोड़ी सी आज़ादी थी, लेकिन 20 साल बीत जाने के बाद मानो ऐसे हुआ, वो पलिश्तियों के साथ लेन देन करने लगे और उनके साथ जुड़ने लगे। मैं प्रभु राज्य में शिमशोन से मिलना चाहता हूं। क्या आपने इब्रानियों अध्याय 11 में पढ़ा कि उसकी कमजोरियों के बावजूद बाइबल इब्रानियों 11:32 में कहती है, अब और क्या कहूं क्योंकि समय नहीं कि गिदोन का और बाराक और शिमशोन का और यिप्तह का और दाऊद और शमूएल का और भविष्यवक्ताओं का वर्णन करूं। इन्होंने विश्वास के द्वारा राज्य जीते, धर्म के काम किए, प्रतिज्ञा की हुई वस्तुएँ प्राप्त की, सिंह के मुँह बंद किए। केवल दाऊद और दानियल ने ही नहीं किया, लेकिन शिमशोन ने भी किया। आग की ज्वाला को ठंडा किया, शद्रक, मेशक और अबेदनगो के जैसे। निर्बलता में बलवंत हुए, लड़ाई में वीर निकले, विदेशियों की फौजों को मार भगाया। जानते हैं बाइबल कहती है, मूसा ने कहा कि कैसे एक एक हजार को भगा सकता है। यह दिलचस्प है कि एक एक हजार को भगाएगा। क्या शिमशोन ने एक हजार को मारा? क्यों? क्योंकि परमेश्वर का आत्मा उस पर आया। बाइबल कहती है कि अंतिम दिनों में बहुत सी मरियाँ आएगी, लेकिन कहता है कोई मरी तेरे डेरे के निकट नहीं आएगी। तेरे निकट हजार और तेरी दाहिनी ओर दस हजार गिरेंगे, परंतु वो तेरे निकट नहीं आएँगे। तो अपनी दृष्टि करके देखेगा और दुष्ट के अंत को देखेगा। मैं परमेश्वर की आत्मा चाहता हूं। क्या आप चाहते हैं? शिमशोन की कहानी से सीखना चाहता हूं कि मैं भी वैसी गलती न करूं। परमेश्वर अपने लोगों को विजय देना चाहता था और वो बीच में लड़ते जा रहे थे। वो चाहता है कि आप भी ऐसे विजय पाते जाएं और उस पर भरोसा रखते जाएं। यीशु अपना क्रूस पहाड़ पर लेकर चढ़ा ताकि वो उन फाटकों को पूरी तरह नाश करे कि हम आजाद हो। हमारे टूटे हुए संसार के लिए क्या प्रभु की योजना जानना चाहते हैं? जैसे हम बाइबल की भविष्यवाणी देखते हैं, आप अपनी सबसे बड़ी चुनौतियों के लिए भरोसेमंद हल प्राप्त करना चाहते हैं। प्रोत्साहित करने वाली और प्रकाशन देने वाली amazing facts Bible study guide Bible पर आधारित 27 टॉपिकल लेसन्स प्रदान करती हैं, जिसमें सुंदर ग्राफिक्स और स्पष्ट उत्तर दिए गए हैं, जिसे समझना बहुत ही आसान है। हर बाइबल स्टडी गाइड आपको व्यवहारिक उत्तर की ओर लेकर जाती है आपके जीवन के सबसे महत्वपूर्ण सवालों के लिए। मैं कैसे तंदुरुस्त संबंध पा सकता हूँ? यीशु मसीह फिर से कब और कैसे आएँगे? और भी बहुत कुछ। अपने भविष्य को अवसर पर मत छोड़िए। सत्य से अपने जीवन को बदल दीजिए amazing facts Bible study guide के द्वारा। ये उपलब्ध हैं इंग्लिश, हिंदी, तमिल और तेलुगु भाषा में। तो इंतजार मत कीजिए, अपने स्टडी गाइड का पूरा सेट ऑर्डर कीजिए और विजिट कीजिए book store dot A F T V dot I N पर। और फिर ऐसा होगा कि कोई दर्द नहीं होगा, न पुलिस स्टेशन, न कोई बीमारी, न मृत्यु, न दुख उठाना। ये तो असली बात है दोस्तों, हमारे संसार का ये दुख तो परमेश्वर की योजना के अनुसार नहीं था। वो सब कुछ अपनी असली योजना में वापस लेकर आएगा। धन्य है जो मन के दीन हैं, वो स्वर्ग के राज्य के वारिस होंगे। क्योंकि मैं भूखा था और तुमने मुझे खाने के लिए दिया। मेरे इन छोटे से छोटे भाइयों के लिए तुमने जो कुछ भी किया है वो तुमने मेरे लिए किया है।
आज के Free Offer को मंगवाइए, ये आपके लिए एक आशीष है। जैसे हम सुसमाचार लोगों तक ले जा रहे हैं, आपकी भेंटों के लिए आपका धन्यवाद। आशा है आप अगले हफ्ते जुड़ जाएँगे। जैसे हम वचन की गहराई को देखते हैं, हम और भी अमेजिंग फैक्ट्स देखेंगे। ये presentation Amazing Facts के मित्रों के द्वारा लाया गया।